Hello students, how are you? मैं विशाल गुप्ता आपका टीचर। आज मैं आपको क्लास ट्वेल्व सब्जेक्ट अकाउंटेंसी का chapter issue of debentures from the book of T S Grewal को करवाने जा रहा हूँ। हम इस बुक का आज प्रैक्टिकल प्रॉब्लम नंबर टेन और इलेवन करेंगे। स्टूडेंट्स, इससे पिछले नौ क्वेश्चन मैं अपनी वीडियोस में मेरे चैनल में अपलोड कर चुका हूँ। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके वहाँ से क्वेश्चन देख लीजिए। ठीक है जी, ये देखिए मेरे पास जो बुक है वो है टी एस ग्रेवाल की क्लास ट्वेल्थ की अकाउंटिंग फॉर कंपनीज का वॉल्यूम नंबर टू, एडिशन है टू ज़ीरो टू वन। ठीक है जी, ओके स्टूडेंट्स, तो चलिए इसका मैं अब आपको टेंथ और इलेवेंथ क्वेश्चन करके दूंगा। टेंथ और इलेवेंथ क्वेश्चन यहाँ पे ये देखिए, ठीक है, ये है एक पहला कती लिमिटेड इशूड आठ हज़ार नाइन परसेंट डिबेंचर वाला, और उसके बाद लियोनेक्स लिमिटेड इशूड ट्वेल्व थाउजेंड। ये वाला क्वेश्चन मैं आपको करने जा रहा हूँ आज, टेंथ एंड इलेवेंथ। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए पहले मैं टेंथ क्वेश्चन आपके लिए पढ़ता हूँ। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा आप कंसंट्रेट होकर इस वीडियो को देखिए और क्वेश्चन को अंडरस्टैंड करने की कोशिश कीजिए। बहुत इजी क्वेश्चन है। Kati limited issued eight thousand nine percent debentures of rupees hundred each at a discount of ten percent. तो जो यहाँ तक पहली स्टेटमेंट लाइन सेंटेंस पढ़ के पता चला है तो वो है कटी लिमिटेड की कंपनी, कंपनी का नाम है ये, और उन्होंने इशू कितने करने हैं, इशू करने हैं एट थाउजेंड डिबेंचर इशू करने हैं। एट थाउजेंड क्या करने हैं, debentures इशू करने हैं। ओके, और कितने रुपए का, at the rate of rupees hundred, ठीक है, एट अ डिस्काउंट ऑफ, ये डिस्काउंट का है, discount of rupees ten. Ten कैसे आएगा, because वो टेन परसेंट कह रहे हैं और वो हंड्रेड का है ना टेन परसेंट, तो फिर नेचुरली टेन रुपीज़ ही आएगा, इसलिए मैंने यहाँ आपको दस रुपये लिख के दे दिया। The full amount was payable on application, तो इसका मतलब ये क्या हो गया, लंप सम का केस आ गया, सारे पैसे इकट्ठे आने हैं because वो कह रहा है फुल एप्लीकेशन आनी है। तीसरा सेंटेंस क्या है, application was received for nine thousand, तो नेचुरली ये प्रो, ये आपका वो प्रो राटा वाला आ जाएगा ना, हाँ, क्योंकि ये ओवर सब्सक्रिप्शन हो गया। अप्लाइड कितने आए हैं, नाइन थाउजेंड, और आपको अलॉट कितने करने हैं, एट थाउजेंड, तो ये फिर ओवर सब्सक्रिप्शन है ना। हम्म। और वो खुद कह रहा है कि प्रो राटा बेसिस पे करना है, तो ठीक है। चलिए अब मैं आपको इसकी जर्नल एंट्रीज करके बताता हूँ। बहुत सिंपल जर्नल एंट्रीज है इसकी। एंट्रीज तो दो ही बनेगी, आपको पता है, लमसम के केस में सारा पैसा एप्लीकेशन पे आएगा, बट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है, उसका अमाउंट कैसे कैलकुलेट करते हैं, हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। उसको कैलकुलेट करना हमें ईजिली आना चाहिए, because ये डिस्काउंट वाला क्वेश्चन मैं आपको पहली बार करा रहा हूँ, तो इस बार इसलिए इसको थोड़ा कंसंट्रेट होकर अंडरस्टैंड कीजिए, क्योंकि इश्यू ऑफ शेयर में डिस्काउंट वाला पोर्शन नहीं था, ठीक है, क्योंकि वहाँ डिस्काउंट पे नहीं होते। <coughs> जर्नल, ये है डेट, ये है पर्टिकुलर्स, ठीक है, ledger folio, debit rupees, credit rupees, ठीक है जी। तो सबसे पहले आएगा bank account debited to debenture application, being application for 9000 debentures received, ठीक है, फॉर रुपीज़ नब्बे रुपये, बिकॉज दस रुपये डिस्काउंट काट के पैसे लेने थे, तो ये कितना बन गया नाइन नाइन एटी वन, तो आठ लाख दस हज़ार रुपया आ गया बेटा। ये कितना आ गया, आठ लाख दस हज़ार रुपया आ गया। ओके जी, अब हमने इशू कितनों को करने हैं, इशू तो हमने सिर्फ आठ हज़ार को करने हैं। तो देखिए दूसरी एंट्री इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा फोकस करके देखिए, आराम से देखिए। ये आएगा अब डिबेंचर एप्लीकेशन अकाउंट में कितना पैसा है हमारे पास, आठ लाख दस हज़ार का, और यहाँ पे मैं लिखूंगा discount on issue of debentures, issue of debentures, और ये कितने पैसे आने चाहिए, आठ हज़ार इंटू दस रुपये के हिसाब से कितने आएंगे बोलिए बेटे, ये आएंगे अस्सी हज़ार रुपया, क्योंकि आठ हज़ार इशू करना ना। और उसके बाद क्या है, ये debentures, debentures को डेबिट करना है, टेंथ क्वेश्चन के नाइन परसेंट डिबेंचर है, <coughs> तो ये कितने हैं, आठ हज़ार इंटू आठ हज़ार इंटू सौ करके आ जाएगा ना बेटा, ये तो सौ ही आएगा पूरा, तो ये कितना बन गया, आठ लाख रुपया बन गया। ये कितना बन गया बेटे, आठ लाख रुपया बन गया। और बाकी पैसे हमें क्या करने हैं, बाकी पैसे बैंक से हमें लौटा देने हैं, तो ये बन गया आठ लाख नब्बे हज़ार में से आठ लाख, अ, हो गया, तो नब्बे हज़ार हमें लौटा देना पड़ेगा, बिकॉज आपको पता है। तो यहाँ पे आएगा बीइंग, पहले मैं नरेशन लिख दूँ, being debentures allotted to eight thousand applicants and balance refunded, ठीक है जी, क्योंकि बैलेंस रिफंडेड था, बिकॉज हमने प्रो राटा पे जरूर करना था, लेकिन आठ हज़ार डिबेंचर के ही तो पैसे हैं और एक हज़ार के पैसे हमें रिफंड करने पड़ेंगे, ठीक है जी, ओके। और वो नब्बे रुपए के हिसाब से आए थे, क्योंकि हमने सौ रुपये नहीं नब्बे रुपए के हिसाब से पैसे मंगवाए थे ना, तो ये पैसे रिफंड हो जाएंगे। एक हज़ार के पैसे एक्सेस पड़े थे ना हमारे पास, तो ये रिफंड हो गए। तो बुक में इधर आंसर मिलाइए, ये देखिए इशू ऑन डिस्काउंट कितना, अस्सी, अस्सी हज़ार, और रिफंड में कितना पैसा है, नब्बे हज़ार, ठीक है भाई। चलिए, तो ये रहा सा-, हमारा टेंथ क्वेश्चन। आई होप कि आपको समझ आ गया होगा, ठीक है जी। मैं एक बार आपको दोबारा पूरा दिखा देता हूँ, आपको स्लो करके पॉज करके दोबारा देखिए इस क्वेश्चन को, ठीक है जी। ये टेंथ क्वेश्चन समझ आ जाएगा आपको, बहुत ईजी क्वेश्चन है। ओके बेटे, चलिए अब मैं आपको इसका इलेवेंथ क्वेश्चन भी करके देता हूँ। ओके जी, चलिए करिए इलेवेंथ क्वेश्चन। मैं आपको स्टेटमेंट पढ़ के दे रहा हूँ। इलेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है वो, इलेवेंथ क्वेश्चन में वो ये कह रहा है लिनक्स लिमिटेड, तो कंपनी का नाम है लिनक्स लिमिटेड, ठीक है जी। और उसके बाद उसने क्या किया है, इशू कितने करने हैं, बारह हज़ार आठ परसेंट डिबेंचर। इशू कितने करने हैं उन्होंने, बारह हज़ार आठ परसेंट debentures, ठीक है जी, ये इशू करना है उन्होंने। और, और कितने रुपए का, at the rate of rupees hundred and at discount of five percent, that is rupees five, ठीक है जी, पाँच रुपये डिस्काउंट पे इशू करने हैं। और वो कैसे कह रहे हैं कि एप्लीकेशन पे कितने करने हैं उसने, पच्चीस परसेंट, तो पच्चीस परसेंट तो सौ रुपये का पच्चीस परसेंट कितना आएगा बेटे बोलो, पच्चीस रुपये आ जाएगा ना ये, ठीक है। और अलॉटमेंट पे कितने इशू करने हैं, अलॉटमेंट पे बीस परसेंट इशू करने हैं, तो ये पंद्रह जमा पाँच लिखेंगे। माइंड it, ये डिस्काउंट वाला पैसा इसके बीच में ही है, क्योंकि जब कहीं ना लिखा हो कि डिस्काउंट या प्रीमियम कहाँ है वो आपको पता है, अलॉटमेंट पे हम लेते हैं। First and final call, first and final call कितने रुपए की है, बैलेंस बोला ना उसने फाइनल, तो हमें यहाँ पे ये देखो, ये तो पाँच यहाँ ही रहेगा, ये नाइन्टी फाइव ये बनेगा, क्योंकि ये डिस्काउंट वाला ना। अब यहाँ कितना बन गया, पच्चीस और पंद्रह कितना बन गया बेटे, चालीस, पच्चीस और पंद्रह कितना बन गया, चालीस में से नाइन्टी फाइव माइनस कर दो तो ये कितना आएगा, फिफ्टी फाइव आ गया, ठीक है। ये एंट्री हमें अब करनी है और मल्टीप्लाई किसके साथ करना है, ट्वेल्व थाउजेंड के साथ, क्योंकि यहाँ ना वो कोई अंडर, अ, सब्सक्रिप्शन है ना कोई ओवर सब्सक्रिप्शन है, बारह हज़ार से सारा कुछ करना है और वो हमें कह रहा है पास the journal entries, तो ठीक है जी, ये हमने बना ली अपनी इंस्टॉलमेंट्स। अब जर्नल एंट्रीज कर देते हैं, मैं आपको बताता हूँ जर्नल एंट्रीज कैसे होंगी। ये छः जर्नल एंट्रीज होंगी, सिंपल सी जर्नल एंट्रीज होगी, ठीक है जी। और जो डिस्काउंट है वो अलॉटमेंट पे है, because कहीं नहीं जब कहा होगा तब हम अलॉटमेंट पे ही डिस्काउंट लेते हैं। ओके जी, तो चलिए मैं अब इसको जर्नल एंट्रीज आपको करके देता हूँ। इसमें भी क्वेश्चन में डेट नहीं है तो आप सीरियल नंबर भी लिख सकते हो, ऐसी कोई बात नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया जर्नल, ये सीरियल नंबर लिख लीजिए यहाँ पे, ये particulars, ledger folio, debit rupees, credit rupees. तो यहाँ पे सबसे पहले आएगा bank account debited to debenture application, ये आएगा डिबेंचर एप्लीकेशन। तो ये कितना आ गया बेटे, being application received for twelve thousand debentures, ठीक है। तो ये आ जाएगा बारह हजार इंटू पच्चीस रुपये करके, तो बारह हजार इंटू ट्वेंटी फाइव करके कितना आ गया बेटे, ये तीन लाख रुपए आ गया। चलिए ठीक है, ये एंट्री कर लेते हैं हम, ठीक है जी, ये तीन लाख रुपया यहाँ पे लिख लेते हैं। और सभी को हमने डिबेंचर इशू किए है ना, तो ये सारे के सारे पैसे debentures में चले जाएंगे। वेरी गुड। तो दूसरी एंट्री में क्या आएगा, debenture Application account debited to 8% debentures account, ठीक है जी। तो ये कितना आ गया, 3 लाख। ओके बेटे, तो ये आ गया being debentures issued to all applicants, ठीक है जी, ओके जी। उसके बाद थर्ड एंट्री क्या आएगी, डिबेंचर अलॉटमेंट की ना, हाँ जी। तो अब अलॉटमेंट ड्यू करेंगे, debenture allotment account debited discount on issue of debenture account debited to, बोलो कितना debentures आएगा ना यहाँ पे, और वो ये कितने रुपए के हैं, 12,000 ही है ना हमारे पास डिबेंचर, तो 12,000 इंटू 20 कर लो, तो 12,000 इंटू 20 करके कितना आ गया, ये आ गया 2,40,000 रुपये। और ये कितने पैसे आने हैं इसमें, अलॉटमेंट में तो 15 ही आने ना, तो ये आ गया 12,000 इंटू 15, तो 12,000 इंटू 15 करके कितना आ गया, 1,80,000 आ गया। और इधर आएगा 12,000 इंटू बोलो कितना, 5, बारह पंचा साठ, साठ हज़ार हो गया। ओके जी, तो ये बन गई एंट्री, ठीक है बच्चे, समझ लग गई। तो यहाँ बन जाएगा being allotment money becomes due, simple जो नरेशन लिख लो। उसके बाद फोर्थ में आ जाएगा bank account debited to debenture allotment, ठीक है जी, अकाउंट, और वो कितना है, 1,80,000, कितना है, 1,80,000, ठीक है जी बेटे, समझ लगी आपको। तो ये आएगा being allotment money received, being allotment money received. उसके बाद हम क्या करेंगे, debenture first and final call account debited to, बोलो debenture 8% debenture account, 8% debenture account being first and final call money received, कितने की आ जाएगी ये हमारे पास? अब तो ये 55 से मल्टीप्लाई करना है ना, 12 को 55 से मल्टीप्लाई करेंगे, 12,000 को 55 से मल्टीप्लाई कर लो, तो ये बन गया हमारे पास बारह हज़ार इंटू पचपन, तो ये छः लाख साठ हज़ार बन गया। ठीक है बेटे, कितना बन गया? छः लाख साठ हज़ार। ओके जी, और ये लास्ट में क्या आएगा? अब आएगा बैंक अकाउंट डेबिटेड टू, बोलो कितना, debenture first and final call. तो ये कितना आ गया? छः लाख साठ हज़ार रुपया रिसीव हो गया बेटे, छः लाख साठ हज़ार रुपया रिसीव हो गया। तो आ गया being first and final call received. ठीक है बच्चे, ये पैसा आ गया। ओके, अब क्रॉस चेक कैसे मैंने बताया था आपको। अब ये देखिए बारह हज़ार को नाइन्टी फाइव से मल्टीप्लाई कर लो तो कितना आया, बारह हज़ार इंटू पचानवे से आ गया ग्यारह लाख चालीस हज़ार रुपया। तो हमारे पास यहाँ क्रॉस चेक कैसे रहेगा, ये देखिए मैं क्रॉस चेक भी आपको करके देता हूँ। हमें बैंक में से सारा पैसा यहाँ से इकट्ठा करके लिख लेते हैं, ग्यारह चालीस आना चाहिए। ये देखिए पहले बैंक अकाउंट में ये आएगा, एप्लीकेशन का कितना पैसा है बेटे, एप्लीकेशन का कितना पैसा है, तीन लाख रुपया। एप्लीकेशन का कितना पैसा बेटे, तीन लाख रुपया। और उसके बाद चौथी एंट्री में देखिए अलॉटमेंट के कितने पैसे हैं, अलॉटमेंट के एक लाख अस्सी हज़ार रुपया। ठीक है जी, और फर्स्ट एंड फाइनल कॉल के कितने हैं, छः लाख साठ हज़ार रुपया। ठीक है जी, अब इसका टोटल करते हैं। ये देखिए तीन लाख जमा एक लाख अस्सी हज़ार और जमा छः लाख साठ हज़ार, ये तो आपको करके देखना ही पड़ेगा। तो ये ग्यारह लाख चालीस हज़ार आ गया आपका। ठीक है, ये हमारा टोटल ठीक है, इसका मतलब हमारी जर्नल एंट्रीज भी ठीक है। ये स्टूडेंट किसी ने कहा नहीं होता, लेकिन ये वर्किंग नोट में हमें अपने लिए करके देखना पड़ेगा, अदरवाइज हमें नहीं पता चलेगा कि क्या कर रहे हैं हम। जर्नल एंट्रीज का कोई आंसर तो नहीं होता ना, ना ही उसने बताया कि डिस्काउंट कितना है, ना ही उसने कुछ और बताया कि फर्स्ट कॉल के मनी कितनी है, तो एक बार ये क्रॉस चेक हमें करना पड़ता है। ठीक है जी, तो ये आ गया bank account debit to application, ये आ जाएगा बारह हज़ार इंटू पच्चीस से मल्टीप्लाई करके तीन लाख और तीन लाख रुपया रिसीव कर लिया। फिर <coughs> डिबेंचर अलॉटमेंट मनी ड्यू कर दी और डिबेंचर अलॉटमेंट मनी रिसीव होगी। फिर फर्स्ट एंड फाइनल कॉल भी ड्यू कर दी और first and final call money भी रिसीव कर ली। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इसी के साथ ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है और इस वीडियो को भी मैं यही कंक्लूड करता हूँ। I hope कि आपको अच्छी तरह समझ आ गए होंगे ये दोनों क्वेश्चन। बाकी अगले क्वेश्चंस के लिए मेरी वीडियोस देखते रहिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ओके जी, डन।